पैट्रिक भाई जिन पैसों की आप बात कर रहे हैं वो कोई फैनेंशल एड या मदद नहीं थी बलकि इन्वेस्टमेंट थी जिस एड की ये भाई साब बात कर रहे हैं वो 2015 में बंद हो चुकी थी हमारे पैसे लौटाएं जाएं आखिर क्यों किसी आ गया है ब्रिटेन ये बिल हमाई तरफ से है नहीं समझे हम आपको बताते हैं कि चंदायान तीन की सफलता की बढ़ाई देते वक्त ब्रिटेन के एक पत्रकार को अचानक से वसूली करने की सूची और बिना किसी चानवीन के धड़ाम से मांग लिये हुआ यू कि जीवी नियूस के एक जर्नलिस्ट पैट्रिक क्रिस्ट्रिस को भारत की सफलता गले नहीं उतरी चंदायान तीन की बढ़ाई देते वे उन्होंने कहा कि अब जब भारत इतना लायक हो चुका है कि वो चान के साउथ पोल तक पहुँच चुका है तो उन्होंन बिटेन से लिए हुए 2.3 बिलियन डॉलर वापस कर देना चाहिए जिस देश का स्पेस प्रोग्राम इतना समर्थ हो उस देश को फैनेंशल एड देके बिटेन के टेक्सपेर्स की पैसे बरबात नहीं होने चाहिए इतना ही नहीं भाय साब ने हमें ये भी जला दी कि हमें हमारी देश की गरीबी की तरफ ज्यादा ध्यान देना चाहिए और जिस देश को अपने देश के लोगों की गरीबी की न पड़ी हो उन्हें बिटेन के पास अपने हाथ फैलाते हुए अपने स्पेस प्रोग्राम के लिए नहीं आना चाहिए अब जब चोर कोतवाल को ही डाट रहा है तो उसे सही हिसाब समझाना जरूरी हो जाता है इसके साथे भी यही हुआ सोशल मीडिया ने इसके हाथ में बिटेन के लूटे हुए 45 ट्रिलियन याद दिला दिये एक ने तो यह भी कहा कि भाई 45 ट्रिलियनों में से 2.5 बिलियन कार्ट के लूटा दो पर हम भार्टी हैं जाँ जरूरत नहों वहां हम खाली पड़े हुए प्लास्टिक के डपे भी नहीं देते हैं फिर भी 2 मिलियन बंद रहा है पैट्रिक भाई जिन पैसों की आप बात कर रहे हैं वो कोई फैनेंशल एड या मदद नहीं थी बलकि इन्वेस्टमेंट थी जिस एड की ये भाई साब बात कर रहे हैं वो 2015 में ही बंद हो चुकी थी क्योंकि 2011 में प्रणा मुकरजी ने कहा था कि भारत के विकास में ये पैसे पीनर्स याने की मुँखली के समान हैं और अब भारत को इसकी कोई जरुद नहीं है यहां तकी 2011 में ही UK की सरकार ने भी यह माना था कि इन पैसों का जोगदान भारत के विकास में नखे बराबर है International Development Committee of UK Parliament ने एक रिपोर्ट जारी करते हुए यह साफ कहा था कि भारत की GDP में यह पैसे का महत्व बहुत ही सिमित है यह एड जो 2015 में बंद हो गई थी वो भी ब्रिटेन की कोई महरबानी नहीं थी बलकि एक जरिया था भारत के साथ अच्छे संभन बनाए रखने का ताकि अपनी गिर्ती एकनोमी को थोड़ा संभाल सके 2015 के बाद भारत में जो पैसे ब्रिटेन से आए वो इंवेस्मेंट यानि की निवेश के तौर पे आए जिससे ब्रिटेन का फायदा ही हुआ है और रही बात गरीवी की तो बता दे की पिछले कुछ सालों में 135 मिलियन भारती लोगों ने अपनी बढ़ती आबादी के बावजूद भी गरीवी रेखा के उपर आ चुके हैं जबकि ब्रिटेन का एक चौथा हिस्सा अभी भी गरीवी रेखा के निचे है जिन लोगों ने खाने लाय तक नहीं छोड़ा था कम से कम उन्हें टॉलिज बनाने की सला तो नहीं देनी चाहिए खेर चोड़ो इस समय जब ब्रिटेन की एकनौमी गिरी है तब इस वीजियो के जरिये कम से कम थोड़े पैसे और पॉबिसिटी तो मिली गई होगी फिलाल इतने पैसे में इतना ही मिलेगा I would also like to now invite India to return the 2.3 billion pounds foreign aid money that we sent them between 2016 and 2021 we're also set to give them 57 million pounds next year but I think the British taxpayer should keep hold of that we should not be giving money to countries with a space program as a rule if you can afford to fire a rocket at the dark side of the moon you shouldn't be coming to us with your handout you